हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब लोग खुश हैं, स्वस्थ हैं। और आज आपको पता है मैं कहाँ आई हूँ? <laughs> मैं आई हूँ तपोवन घाट। यहाँ पे सनराइज़ बहुत सुंदर लगता है और काफ़ी शांत रहता है। अगर वो परमार्थ निकेतन वाले साइड जाओ तो वहाँ पे थोड़ी सी भीड़ होती है। तो ये जो तपोवन घाट है यहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं होती है। सुबह सुबह लोग ना यहाँ पे मेडिटेशन करने के लिए, योगा करने के लिए आते हैं। तो मैं सुबह सनराइज़ एंजॉय करने के लिए यहाँ पे आई हूँ और काफ़ी सुंदर है यहाँ पे। ये गंगा मैया हैं और पीछे पहाड़ हैं और वहाँ से सनराइज़ हो रहा है। It's beautiful. आसपास बहुत सारे लोग हैं जो यहाँ पे मेडिटेशन और योगा कर रहे हैं। तो बहुत ही सुंदर फील है यहाँ पे और एनर्जी है। तो मैं नेक्स्ट टाइम पक्का यहाँ पे मेडिटेशन करने के लिए आऊँगी। तो आज मैं ऐसे ही चेक करने के लिए आई थी कि अ, कैसा है वहाँ पे, कितना क्राउडेड है, शांत है कि नहीं है। तो काफ़ी शांत है, मतलब शाम के टाइम मुझे पता नहीं, बट मॉर्निंग में तो बहुत कम लोग हैं यहाँ पे, तो काफ़ी शांत है और अच्छा लग रहा है। <laughs> गंगा मैया बहुत पॉजिटिव लगती हैं, बहुत ऐसा एनर्जी निकलती है, मतलब फील होती है, पता है, एनर्जी प्रॉपर, इतनी पॉजिटिविटी है। मैं मेडिटेशन ऐसे भी करती हूँ, लेकिन यहाँ पर जो फील है ना, जो एनर्जी है, मतलब I think किसी को योगा मेडिटेशन करना है तो उसके लिए ये बेस्ट जगह है। और मैं सोच रही हूँ कि नेक्स्ट टाइम थोड़ा लंबा प्लान करके आऊँगी और थोड़े टाइम यहाँ पर रुकूँगी ताकि अपना मैं मेडिटेशन और योगा को टाइम दे सकूँ। इस बार मैं थोड़े दिन के लिए आई थी, बट नेक्स्ट टाइम पक्का यहाँ पर आऊँगी। और अब मैं आई हूँ sixties cafe, the sixties cafe Beatles, और uh, मुझे बहुत भूख लगी है तो मैं खाना खाने के लिए आई हूँ। और ये जो कैफ़े है ये बहुत ज़्यादा सुंदर है। यहाँ पे ना बहुत सारी ग्रीनरी है, यहाँ का एम्बियंस बहुत सही है। पूरा ऐसा लग रहा है कि ना गार्डन है और गार्डन में रेस्टोरेंट बना हुआ है। तो बहुत ही अच्छा वेल मेंटेन्ड ये कैफ़े है। Cafe garden, I don't know, garden cafe I think better <laughs> नाम होगा। तो काफ़ी मतलब मुझे इस तरह की जगहें बहुत पसंद है। मैं हमेशा इस तरह की जगहें ढूंढती हूँ जहाँ पे नेचर हो, पेड़ पौधे हों, थोड़ा खुला खुला फील हो। मुझे एकदम बंद जगहें नहीं पसंद है। तो बहुत ही अच्छा है, बहुत कलरफुल है, वेरी वेरी नाइस। यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे कैफ़े और जगहें हैं जो ना बीटल्स ग्रुप जब आया था तो उसी के नाम पर है। तो ये भी उनमें से एक कैफ़े है, तो इसका नाम दी सिक्सटीज़ बीटल्स कैफ़े इसका नाम है। तो अगर आप तपोवन में रुके हो तो ये तपोवन में ही मेन रोड पर ही है, तो आप यहाँ पर आ सकते हो। ये उस टाइम के देखो पिक्चर्स हैं, नाइस। और मैंने सुना है कि यहाँ का खाना भी बहुत अच्छा है और बहुत ही रीज़नेबल प्राइजेस हैं। ऋषिकेश में पूरे ऋषिकेश में प्राइजेस बहुत सही हैं खाने के ना, काफ़ी मतलब बाकी जगहों के कंपैरिजन में काफ़ी बेटर प्राइस है। तो अब मैं ढूंढ रही हूँ कि मैं कहाँ पे बैठूँ क्योंकि मुझे सारा ही अच्छा लग रहा है। मतलब आ, ये आई थिंक अच्छा लग रहा है ना। <laughs> पेड़ के नीचे, पेड़ की छाँव में, आसमान के नीचे, पेड़ की छाँव में, वाओ। मतलब जो पुरानी हमारी संस्कृति थी ना, ऐसे खुले में रहना, वो आई थिंक बेस्ट थी, नहीं? इनका जो मेन्यू है वो भी बड़ा क्यूट सा है, उस पर भी वो बीटल्स ग्रुप के पिक्चर्स और ये सब है अंदर, तो काफ़ी सही है ये। <laughs> बहुत ही क्यूट लग रहा है इनका मेन्यू। और मैं सोच रही हूँ कि मैं सैलेड मंगाऊँ और खिचड़ी मंगाऊँ, क्योंकि मुझे कुछ लाइट खाना है, मैं ज़्यादा हैवी कुछ नहीं खाना चाह रही हूँ, क्योंकि इतने दिन से बाहर से खाना खा रहे हैं ना, तो मतलब मैं वो उतनी लकी नहीं हूँ कि मैं डेली डेली बाहर खाऊँ और मेरा पेट बिल्कुल सही रहे। तो मैं सोच रही हूँ कि आज हेल्दी खाती हूँ। और ऋषिकेश में सबसे अच्छी बात यही है कि यहाँ पे काफ़ी हेल्दी ऑप्शंस मिल भी जाते हैं। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर वीगन मिल जाएगा, ग्लूटेन फ्री मिल जाएगा खाना, तो यहाँ पे कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है। और देखो ये सैलेड मेरा आ गया है, ये खिचड़ी है। सैलेड काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, नहीं? <laughs> मुझे ऐसे मतलब सबसे पहले आँखों को दिखता है ना, तो खाना देखने में अच्छा लगना चाहिए सबसे पहले। खाते तो हम बाद में, पहले देख के मन करना चाहिए ना खाना खाने का। तो काफ़ी सुंदर कलरफुल सैलेड है ये, और सैलेड मुझे ऐसे भी पसंद है। हम्म, नाइस।
ऐसे भी इतना फ्रेश फील हो रहा है। सुबह सुबह वहाँ गई थी मैं तपोवन घाट, और उसके बाद फिर यहाँ पे बीटल्स कैफ़े आ गई, और यहाँ पे भी इतनी ग्रीनरी है, तो काफ़ी अच्छा फ्रेश फील हो रहा है और खाना भी अच्छा है। <laughs> तो और क्या ही चाहिए लाइफ में। मुझे तो मन कर रहा है कि मैं ऋषिकेश में ही बस जाऊँ, मतलब यहाँ आने के बाद ना पता नहीं ऐसी फीलिंग आ रही है कि बस यहाँ से कहीं जाऊँ ही ना। आज तक मैंने इतना ट्रैवल किया है बट ऐसी फील मुझे कभी कहीं नहीं आई है। बहुत अच्छा लग रहा है मुझे यहाँ पर। ये इनके रूम्स हैं, तो आप यहाँ पे रुक भी सकते हो। रूम्स भी काफ़ी अच्छे हैं, बालकनी वगैरह है, तो ये इनके रूम्स हैं। तो अगर आप यहाँ पे रुकना चाहो तो रुक भी सकते हो, और इन्हीं का खुद का ये रेस्टोरेंट है, और अगर नहीं भी रुके हो तो खाना खाने के लिए आ सकते हो।
तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में बहुत जल्दी फिर से मुलाकात होगी। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। Bye bye, take care, I love you all. <laughs> Bye.